हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं triple F F F skin tool application के बारे में। इस एप्लीकेशन से आप किस तरह से emote ले सकते हैं और इस emote को आप फ्री फायर मैक्स के अंदर यूज कर पाएंगे। इसमें आपको ऑल कैरेक्टर मिल जाएगा। आप किस तरह से इस कैरेक्टर को अपने फ्री फायर मैक्स के अंदर यूज कर पाएंगे, तो आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट बताऊंगा। साथ ही मैं आपको बताऊंगा ये एप्लीकेशन रियल है या फेक है, तो आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक जरूर देखें। तो इस एप्लीकेशन को मैं पहले से डाउनलोड करके रखा हूं, तो मैं इसे अभी ओपन कर लेता हूं। एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ टर्म एंड कंडीशन मिल जाएगा, इसको आप रीड करना चाहेंगे तो आप रीड कर सकते हैं। उसके बाद आपको एग्री पर क्लिक कर देना है। एग्री पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ स्टार्ट पर क्लिक कर देना है। स्टार्ट पर क्लिक करने के बाद इस एप्लीकेशन में कुछ ऐड आ चुका है, तीस ऐड को आपको हटा देना है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। आपको ऊपर के साइड में प्रो ड्रेस मिल जाएगा, उसके नीचे आपको gun skin, map, emote, PUBG emote, car skin आप लोग देखने को मिल जाएगा। तो प्रो ड्रेस में जाने के बाद आपका जो भी प्रो ड्रेस होगा आप यहाँ से सारे प्रो ड्रेस को देख सकते हैं। इसमें जो आलोक, आपको जितना भी प्रो ड्रेस रहता है फ्री फायर मैक्स के अंदर, आप यहाँ से सारे प्रो ड्रेस को यहाँ से देख सकते हैं। तो इसमें आप किस तरह से emote ले सकते हैं मैं आपको बता देता हूँ। तो सिंपली आपको एफ एफ emote का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस एप्लीकेशन में आपको बग मिलेगा, इसमें आप कोई भी emote नहीं ले सकते हैं। आप देखें दोस्तों, ये फिर से स्टार्ट का ऑप्शन आ चुका है। तो इस एप्लीकेशन में बग है और यदि आपको बग देखने को नहीं मिलेगा तो इसमें आप कोई भी स्किन या कोई भी emote नहीं ले सकते हैं। ये एप्लीकेशन 100% फेक एप्लीकेशन है। इसमें आपको जो है हर बार आपको ऐड देखने को मिलेगा। तो इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड भी नहीं करना है। और वीडियो आपको अच्छा लगा तो एक लाइक करें और चैनल पर पहली बार तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और आपको किस तरह का वीडियो चाहिए आप हमें कमेंट कर सकते हैं, उस तरह का मैं वीडियो ज़रूर बनाऊंगा।